So hello everyone, यह हैं इन्दालको इंडस्ट्रीज के quarter 3 के result तो आगे यहाँ पर देखेंगे कि इस share के results यहाँ पर कैसे आए हैं तो देखते हैं यहाँ पर इस share के total income को yearly basis में यहाँ पर जो income है वो 53,517 करोड थी जो quarterly basis में 53,088 करोड यहाँ पर हो गई है quarterly basis में यहाँ पर जो share के income है वो यहाँ पर decrease हुई है अब बात करते हैं total expenses की yearly basis में 52,305 करोड थी जो quarterly basis में 49,761 करोड यहाँ पर हो गया है income के साथ यहाँ पर जो है share के expense भी decrease हुए है अभी share के total comprehensive income को देख लेते हैं तो वो yearly basis में 2721 करोर था जो quarterly basis में 4169 करोर यहाँ पर हो गया है total comprehensive income यहाँ पर जो है वो increase हुई है और earning per share yearly basis में 6.13 पैसे था जो quarterly basis में 10.50 पैसे यहाँ पर हो गया है overall analyze करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो share के result है वो medium देखने को मिले हैं price level की बात करें तो 510 या 510 रुपे के अबव आपको जो है यहाँ पर maximum target देखने को मिल जाएगा तो hold करके रखना चाहे तो आप share को यहाँ पर जो है